C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है तीसरी कक्षा के लिए ध्वनि पुस्तक गणित का जादू। चौथा पाठ, Kya Lamba Kya Chota. इस पृष्ठ पर लाली और किसान के कुछ चित्र दिए गए हैं। एक बार लाली अपने पिता के दुकान पर सामान बेच रही थी, तभी वहाँ एक किसान रस्सी खरीदने आया। किसान ने लाली से कहा, क्या मुझे सात हाथ रस्सी दोगी? ये रही सात हाथ रस्सी। लेकिन ये तो केवल छह हाथ लंबी है। लो, अपने हाथ को इस रस्सी से नापो, फिर उस Lambai का सात Guna ले लो। तब किसान ने अपने हाथ को रस्सी से नापा और लाली ने उस रस्सी का सात Guna किसान को दे दिया। तुम अपनी माँ का हाथ और अपना हाथ नापो, उनमें क्या अंतर है? शिक्षकों के लिए निर्देश। बच्चों को इस बात के लिए प्रोत्साहित किया जाए कि वो अपने परिवेश में मौजूद अलग-अलग चीजों का अवलोकन करें और देखें कि उनकी लंबाइयों को अलग-अलग स्थानीय या गैर मानकीकृत इकाइयों से कैसे नापते हैं। उदाहरण के लिए रस्सी, माला या कपड़ों जैसी चीजों को अक्सर बालिश्त, हाथ भर या अंगुल इत्यादि के जरिए नापकर बेचा जाता है। विभिन्न लंबाइयों और दूरियों को उन्हें अपने शरीर के अंगों के जरिए नापने देना चाहिए। पृष्ठ Sankhya सैंतालीस। सोचो कितने। इस पृष्ठ पर कुछ चित्र दिए गए हैं, जिनमें एक बच्चे का चित्र, एक चींटी का, एक मेज और उस पर रखी कटोरियों का, एक वृक्ष और उसके नीचे रखे घड़ों का और रस्से पर टंगे कपड़े का चित्र है। चित्र Sankhya एक, डोरजी कितने कदमों में सड़क पार कर जाएगा? चित्र Sankhya दो, मेज पर इस कतार में कितने कप रखे जा सकते हैं? चित्र Sankhya तीन, पेड़ की टहनी तक पहुँचने के लिए एक के ऊपर एक कितने घड़े रखने होंगे? और चित्र Sankhya चार, इस तार पर कितने कपड़े टांगे जा सकते हैं? पृष्ठ Sankhya अड़तालीस। इस पृष्ठ पर एक पंद्रह Centimeter का स्केल दिया हुआ है और साथ ही कुछ चित्र भी दिए गए हैं, जो है छिपकली, माचिस की तीली, पासा, मोमी रंग क्रेयॉन और पत्ता। एक Centimeter कितना होता है? माचिस की तीली चार Centimeter लंबी है। पासे का हर किनारा एक Centimeter का है। छिपकली तेरह Centimeter लंबी है। पत्ती रिक्त स्थान Centimeter लंबी है। मोमी रंग क्रियोन रिक्त स्थान Centimeter लंबा है। अब ज्योमेट्री बॉक्स वाला स्केल लो और उसे गौर से देखो। इसमें कितने Centimeter हैं? रिक्त स्थान। पृष्ठ Sankhya उनचास। इस पृष्ठ पर पंद्रह Centimeter का एक स्केल दिया गया है और साथ ही इसमें कुछ वस्तुओं के चित्र भी दिए गए हैं। जिस छोटे स्केल को तुम स्कूल में अक्सर इस्तेमाल में लाते हो, वो कुछ ऐसा है। क्या शून्य के निशान से नापना Zyada आसान है? स्केल के पास बनाई गई चीजों को देखो और उनकी लंबाई बताओ। स्केल में दिखाई गई छोटी-छोटी लाइनों का क्या-क्या इस्तेमाल होता है। अपने आसपास देखो और कुछ चीजें ढूंढो जो करीब 10 Centimeter लंबी हो, जिनकी लंबाई 10 से 20 Centimeter के बीच हो, जिनकी लंबाई एक Centimeter से कम हो। अब इनमें से कुछ के चित्र यहां बनाओ। इसी पृष्ठ पर नीचे दो जानवरों के चित्र दिए गए हैं। इसमें से एक जिराफ का है और दूसरा चूहे का है। जिराफ ने चूहे से पूछा, चूहे तुम कहाँ हो? चूहे ने कहा,
मैं मैं यहाँ हूँ।
पृष्ठ Sankhya पचास। इस पृष्ठ पर कुछ चित्र दिए गए हैं जो लड़का और लड़की के हैं। ये आपस में बातचीत कर रहे हैं। मेरा हाथ कितना लंबा? अपने अंगूठे और अपनी सबसे छोटी उंगली की लंबाई को नापो। इस पन्ने पर दिए गए स्केल का इस्तेमाल करो। कौन Zyada लंबा है, अंगूठा या छोटी उंगली? अपनी कक्षा में लंबाई नापने वाला एक फीता लेकर आओ। अपने शरीर के अलग-अलग हिस्सों की लंबाई का अंदाजा लगाओ। नाप कर देखो क्या तुम्हारा अंदाजा सही है। तुम धागा, स्केल, लंबाई नापने वाले फीते आदि का इस्तेमाल कर सकते हो। सोचो, अगर तुम किसी चीज़ की लंबाई को रस्सी, जूते के फीते या धागे से नापते हो तो कैसे पता चलेगा कि वो चीज़ कितने Centimeter की है? पृष्ठ Sankhya इक्यावन। इस पृष्ठ पर पहले हिस्से में एक लड़का और एक लड़की का चित्र दिया गया है, जो आपस में अपना और अपने दोस्त के नाप की चर्चा कर रहे हैं। नाक, मेरा नाप, रिक्त स्थान Centimeter. मेरे दोस्त का नाप, रिक्त स्थान Centimeter. कलाई का घेरा, मेरा नाप, रिक्त स्थान Centimeter. मेरे दोस्त का नाप, रिक्त स्थान Centimeter. सिर का घेरा, मेरा नाप, रिक्त स्थान Centimeter. मेरे दोस्त का नाप, रिक्त स्थान Centimeter. कान, मेरा नाप, रिक्त स्थान Centimeter. मेरे दोस्त का नाप, रिक्त स्थान Centimeter. और हाथ, बीच वाली उंगली से कलाई तक, मेरा नाप, रिक्त स्थान Centimeter. मेरे दोस्त का नाप, रिक्त स्थान Centimeter. इसी पृष्ठ के अगले हिस्से में लड़का और लड़की के दो चित्र दिखाए गए हैं। ये आपस में बातचीत कर रहे हैं, जो इस प्रकार है। अपने नाप को अपने दोस्त के नाप के साथ रखकर देखो, किसका सिर सबसे बड़ा है और किसका सिर सबसे छोटा। रिक्त स्थान, कॉमा, रिक्त स्थान। किसका हाथ सबसे लंबा है? बीच वाली उंगली से कलाई तक, रिक्त स्थान। कौन Zyada लंबा है, तुम्हारा कान या तुम्हारी नाक? रिक्त स्थान। क्या तुम्हारे किसी भी नाखून की लंबाई एक Centimeter से Zyada है? रिक्त स्थान। पृष्ठ Sankhya बावन। गिबली और चीनी के दाने। गिबली चींटी को दानों तक पहुँचना है। वो सबसे छोटे रास्ते से पहुँचना चाहती है। क्या तुम बता सकते हो कि सबसे छोटा रास्ता कौन सा होगा? इस पृष्ठ पर एक चित्र दिखाया गया है, जिसमें गिबली चींटी को अपने घर तक पहुँचने का रास्ता दर्शाया गया है। क्या तुम एक ऐसा रास्ता बना सकते हो जो इन सबसे छोटा हो? उस रास्ते की लंबाई क्या है? रिक्त स्थान। शिक्षकों के लिए निर्देश। बच्चों को Meter का अंदाजा जानी पहचानी चीजों के संबंध में करवाना जरूरी है, जैसे उनकी अपनी लंबाई, बजाय इसके कि वो Centimeter को Meter में बदलने का जटिल अभ्यास करें। इस स्तर पर बच्चे बड़ी इकाइयों जैसे Kilometer जैसी इकाई को संभवतः न समझ सकें। उन्हें प्रोत्साहित करना चाहिए कि वो Kilometer जैसी बड़ी इकाइयों का इस्तेमाल कहानियों या अपने अनुभवों को सुनाने के संदर्भ में करें।
पृष्ठ Sankhya तिरपन। Meter कितना होता है? एक Meter सौ Centimeter के बराबर होता है। इस पृष्ठ पर कुछ चित्र दिए गए हैं, जिसमें एक लड़का और लड़की एक कपड़े के दुकान पर आकर कपड़े वाले से कहते हैं,
मैं एक लंबा कुर्ता बनवाना चाहता हूँ।
अपने कुर्ते के लिए दो Meter कपड़ा लो,
और मेरे लिए एक लंबी स्कर्ट बनाने में कितने Meter लगेगा?
तुम्हें तीन Meter की ज़रूरत होगी। चलो एक Meter की रस्सी बनाएँ। तुमने दुकानदारों को एक Meter रॉड से कपड़ा नापते हुए देखा होगा। एक Meter की अपनी रस्सी बनाने के लिए एक Meter रॉड और एक रस्सी का इस्तेमाल करो। रस्सी के एक सिरे पर एक गांठ बाँध लो। Meter रॉड को रस्सी के साथ रखो। रस्सी पर एक Meter का निशान लगाओ और एक गांठ लगाओ। अब इन दो गांठों के बीच की Lambai एक Meter हुई। ये हुई तुम्हारी Meter की रस्सी। अगर तुम्हें Meter रॉड न मिले तो तुम नापने वाले फीते का इस्तेमाल करो। रस्सी पर 100 Centimeter का निशान लगाओ। 100 Centimeter एक Meter के बराबर होते हैं। पृष्ठ Sankhya चौवन। अंदाज़ा लगाओ और जांचो। गतिविधि एक। कुछ ऐसी चीज़ें ढूंढो जो कि एक Meter लंबी दिखती हों। Meter वाली रस्सी का इस्तेमाल करके बताओ कि इनमें से कौन सी चीज़ एक Meter से Zyada या कम लंबी है। चीज़ों के नाम एक Meter से Zyada, एक Meter से कम। मेज की Lambai एक Meter से Zyada रिक्त स्थान, एक Meter से कम रिक्त स्थान। मेज की चौड़ाई एक Meter से Zyada रिक्त स्थान, एक Meter से कम रिक्त स्थान। दरवाजे की चौड़ाई एक Meter से Zyada रिक्त स्थान, एक Meter से कम रिक्त स्थान। और दरवाजे की Lambai एक Meter से Zyada रिक्त स्थान और एक Meter से कम रिक्त स्थान। गतिविधि दो। कक्षा तीन के कुछ बच्चों ने एक Meter का निशान अपनी कक्षा की दीवार पर बनाया था। तुम भी अपनी कक्षा की दीवार पर एक Meter का निशान बना सकते हो। इस पृष्ठ पर एक बच्चा एक Meter का निशान अपनी कक्षा की दीवार पर बना रहा है।
पृष्ठ Sankhya पचपन। अब अपने अपने दोस्तों की लंबाइयों का एक चार्ट बनाओ। Centimeter को नापने के लिए तुम अपने छोटे स्केल का इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पर तीन खाने दे रखे हैं, जिसमें पहले खाने में नाम लिखा है, दूसरे खाने में एक Meter से लंबा, छोटा या बराबर लिखा है और तीसरे खाने में एक Meter से कितने Centimeter कम या Zyada है, ये लिखा है। तो पहले खाने में नाम है शंभू, एक Meter से लंबा, छोटा या बराबर के खाने में लिखा है लंबा और एक Meter से कितने Centimeter कम या Zyada के खाने में लिखा है चार Centimeter. और इसके अलावा यहाँ पर चार रिक्त स्थान दिए गए हैं। अब इन रिक्त स्थानों में अपनी कक्षा के चार दोस्तों के नाम लिखो और ये भी लिखो कि वो एक Meter से लंबे, छोटे या बराबर हैं और दूसरे एक Meter से कितने Centimeter कम या Zyada हैं। इस पृष्ठ के अगले हिस्से में कुछ बच्चों के चित्र दिए गए हैं। वो एक दूसरे को नाप रहे हैं।
अरे वाह, मैं एक Meter से चार Centimeter Zyada हूँ। मैं भी देखूँ कि क्या मैं एक Meter से Zyada लंबी हूँ।
पृष्ठ Sankhya छप्पन, Centimeter या Meter, इनमें से किसकी Lambai Centimeter में होगी और किसकी Meter में? उस पगड़ी की Lambai जो सिख पहनते हैं, एक साल के बच्चे की Lambai, केले की Lambai, एक हाथी की कमर का घेरा, गन्ने की ऊंचाई, कुएँ की गहराई, तुम्हारी माँ की Lambai, कक्षा से स्कूल के प्रवेश द्वार की दूरी और तुम्हारे पिता के हाथ की Lambai. इसी पृष्ठ पर दाईं तरफ़ पाँच चित्र दिए गए हैं, जो हैं टीवी, बच्चा, केला, हाथी और महिला का चित्र। चलो आगरा चलें। मैरी और बाईचुंग अपने परिवार के साथ आगरा जा रहे थे। वो आगरा कैंट रेलवे स्टेशन पर उतरे, रिक्शे में बैठे और ताजमहल पहुँचे। तीन घंटे वहाँ खूब मजा किया, फिर रिक्शा लिया और पहुँच गए आगरे का किला देखने। दोपहर को उन्होंने एक बस पकड़ी और फतेहपुर सीकरी की ओर चल पड़े। शिक्षकों के लिए निर्देश। आगरे का नक्शा एक ऐसा अभ्यास है जिसमें दो बच्चों के उस शहर में घूमने के अनुभव को लिया गया है। नक्शा पढ़ने और बनाने के लिए बच्चों में कई कौशल विकसित करने की जरूरत होती है। इसमें कई साल लगते हैं। इस नक्शे से परिचित संकेत चिन्हों और Kilometer में दूरी नापने का अभ्यास कराने की केवल एक शुरुआत की गई है।
पृष्ठ Sankhya सत्तावन, आगरे का नक्शा। इस पृष्ठ पर एक नक्शा दिया गया है, जिसमें बाबरपुर जंगल, आगरा किला, फतेहपुर सीकरी की ओर जाने वाली सड़क, ताजमहल, रेलवे स्टेशन आगरा छावनी, यमुना नदी और ताज जंगल को दर्शाया गया है। अब इन जगहों के बीच की दूरियों को देखो। आगरा कैंट रेलवे स्टेशन से ताजमहल पाँच Kilometer, ताजमहल से आगरा किला दो Kilometer, आगरा किला से फतेहपुर सीकरी चालीस Kilometer. अब नक्शे को देखकर पता लगाओ, रेलवे स्टेशन से Zyada दूर क्या है, ताजमहल या फतेहपुर सीकरी? रेल की पटरी का निशान, यहाँ पर रेल की पटरी का निशान दिया गया है। यह निशान रेल पटरी के लिए है। कौन सी जगह रेल की पटरी के Zyada पास है, बाबरपुर जंगल या ताज जंगल, आगरा किला या ताजमहल? यमुना नदी के Zyada नजदीक क्या है, ताजमहल या रेलवे स्टेशन? पृष्ठ Sankhya अट्ठावन, सही लंबाई से मिलाओ। अनुमान लगाओ कि इनमें से कौन सी चीज किस लंबाई के साथ सही बैठती है। लाइन खींचकर मिलान करो। इस पृष्ठ पर बाईं तरफ एक केंचुए की लंबाई का चित्र दिया गया है, उसके नीचे एक बच्चे की लंबाई का चित्र है, उसके नीचे अंगुली के नाखून की चौड़ाई का चित्र है, उसके नीचे साड़ी की लंबाई का चित्र है और आखिर में घर से स्कूल की दूरी का चित्र बनाया गया है। और इन चित्रों के सामने अर्थात दाईं तरफ इनकी लंबाई लिखी गई है, जैसे दो Kilometer, पांच Meter, दस Centimeter, एक Centimeter और एक Meter. अब आपको इन चित्रों को देखकर इनकी लंबाई का सही मिलान करना है। पृष्ठ Sankhya उनसठ, किसकी पूंछ सबसे बड़ी? इस पृष्ठ पर एक हाथी का चित्र दिया गया है, जिसके ऊपर बंदर, सुअर, गाय, छिपकली और चूहा सवारी कर रहे हैं। इस तस्वीर में दिखाए गए जानवरों के बीच एक मुकाबला हुआ। तय किया गया कि जिस जानवर की पूंछ सबसे लंबी होगी उसे इनाम मिलेगा। अब तुम्हें क्या लगता है कि इनमें से पहला इनाम किसको मिलेगा और दूसरा किसको? जरा अंदाजा लगाओ कि जो पूंछ सबसे लंबी है उसकी लंबाई क्या होगी।
इस पृष्ठ पर नीचे एक सांप का चित्र दिया गया है, जिसके ऊपर कुछ कीट पतंगे और पक्षी बैठे हुए हैं और सांप सोच रहा है।
क्या मेरी भी पूंछ है? हम्म।
इसी के साथ चौथा पाठ Kya Lamba Kya Chota यहीं समाप्त होता है। स्वर प्रवीण शर्मा, तकनीकी समन्वयक बटिलेंग लिंगदोह, ध्वनियांकन मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन और निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.